Hello everyone, welcome to wifistudy, changing the way of learning. स्वागत है आप सभी का इंडिया के number one study channel wifistudy पे। सो गाइस, जैसा कि आप सभी को मालूम है, डेली सुबह आठ बजे मंडे टू सैटरडे अपना एक इंपॉर्टेंट सेशन है जो कि पिछले छः साल से हो रहा है और हम लोग उसको रेगुलर कवर कर रहे हैं। और अभी पिछले कुछ दिनों से उस आठ बजे वाले सेशन को मैंने छः बजे स्टार्ट किया है because अपने बीच में थोड़ा टाइम का गैप था, तो उसकी वजह से अभी मैं साढ़े बारह बजे क्लास ले रहा हूँ रात को और आपके वहाँ पे क्लास छः बजे है जो कि लाइव हो रही है। तो उम्मीद करता हूँ कि आप जिस तरीके से पहले पढ़ते जा रहे थे उसी तरीके से अपना मोटिवेशन जो है वो बरकरार रखकर अपनी प्रिपरेशन इसको कंटिन्यू करेंगे और तेईस तारीख के बाद हम इसको वापस से सुबह आठ बजे वाले टाइमिंग के ऊपर है जो कि स्टार्ट करेंगे। ठीक है, तो जैसा कि आप सभी को मालूम है आज है नाइनटीन्थ ऑफ march और यहाँ पे एटीन्थ लिखा हुआ है, आपको इसको करना पड़ेगा नाइनटीन्थ। मेरे यहाँ पे अभी नाइनटीन्थ हुई है, आपके वहाँ पे हो चुकी है। तो नाइनटीन्थ ऑफ march का दोस्तों हम लोग इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के सारे टॉपिक्स है जो कि देखेंगे। देखो आज कल होली थी और आपको मालूम है होली दिवाली ये कुछ ऐसे दिन होते हैं जिस दिन सारे न्यूज़पेपर की भी छुट्टी होती है, है ना। तो आपके ऊपर भी प्रेशर काफ़ी कम रहता है और मेरे ऊपर भी कम रहता है क्योंकि मुझे भी कम न्यूज़पेपर पढ़ने पड़ते हैं। <laughs> ठीक है, इनफैक्ट छुट्टी होती है न्यूज़पेपर की तो पढ़ने ही नहीं पढ़ पढ़ ही नहीं सकते अपन न्यूज़पेपर। ठीक है, लेकिन फिर भी मैं चाहता हूँ कि अट्ठारह तारीख को देश के अंदर, दुनिया के अंदर जितनी भी इम्पोर्टेंट न्यूज़ जो हुई है ना वो हम लोग कवर करें ताकि आपके एक दिन का करंट अफेयर छूटे ना। तो न्यूज़पेपर आए चाहे नहीं आए, मैं एटीन्थ ऑफ march को जो भी इस देश दुनिया में हुआ है उसको मैं आप लोगों के लिए कवर ज़रूर करूँगा। ठीक है, न्यूज़पेपर तो खैर नहीं आया लेकिन फिर भी हम लोग कवर करेंगे। पहले तो हम लोग देखते हैं कि मैंने जो क्वेश्चन दिए थे पहले वो कोट ऑफ द डे, सारे न्यूज़पेपर देखेंगे, आज के दिन इतिहास में क्या हुआ, फन फैक्ट भी देखेंगे, पांच वोकैबुलरी भी और लास्ट में कुछ क्वेश्चन भी हम लोग कवर करेंगे। सेशन थोड़ा छोटा होगा बिकॉज न्यूज़पेपर आज हमारे पास में नहीं है। उसके अलावा मैंने कोशिश करी है कि आप लोगों के लिए जो भी इंपॉर्टेंट कंटेंट है वो मैं निकाल के, न्यूज़ है वो मैं निकाल सकूँ, आपको पढ़ा सकूँ ताकि आपको दिक्कत नहीं आए। होपफुली आवाज़ वाज़ परफेक्टली आ रही होगी आप सभी लोगों को। ठीक है, आवाज़ वाज़ आ रही है परफेक्टली, कोई दिक्कत तो नहीं है। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। ठीक है, रिद्धि बोल रही है कि सर रात को रिकॉर्ड कर रहे हैं। ये वीडियो रिकॉर्डेड नहीं है, ये वीडियो लाइव है, एकदम लाइव एंड एक्सक्लूसिव। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं हम। मैंने कुछ परसों के दिन आपको ये क्वेश्चन दिए थे, कवर नहीं करवाए थे, तो आज कवर करवा रहा हूँ। Which one of the following country of South West Asia does not open out to the Mediterranean Sea? Mediterranean Sea की तरफ कौन सा कंट्री ओपन आउट नहीं होता है? तो वो कौन सा नहीं होता है? जॉर्डन नहीं होता है। मेडिटेरियन के आसपास के कंट्री आपको पता होने चाहिए। कौन सा कंट्री गल्फ कॉरपोरेशन काउंसिल का मेंबर नहीं है?
ये जो कंट्री इसके मेंबर होते हैं उन्हीं को अपन गल्फ कंट्री कहते हैं, तो ईरान इसका मेंबर नहीं है। हालांकि पड़ता गल्फ, पर्शियन गल्फ के वहीं पर ही है, लेकिन मेंबर नहीं है। और छिपी हुई बेरोजगारी का जनरली मतलब क्या होता है कि जब एक जगह पे कई सारे लोग एक काम में लगे हुए होते हैं तो उसको कहते हैं। Increase in absolute and per capita real GNP does not connect to higher level of economic development if, अगर क्या हो जाए तो, ठीक है। आ, यहाँ पे बिल्कुल सही बात है यार, आपका ग्रॉस नेशनल इनकम जो है अगर वो इंक्रीज़ हो रहा है तो इकोनॉमिक डेवलपमेंट नहीं होगा, अगर पावर्टी और अनएम्प्लॉयमेंट इंक्रीज़ हो रहे हैं तो। तो ये कंडीशन काफ़ी डेंजरस होती है। नेशनल एक्वाटिक एनिमल की बात करें तो गंगेटिक डॉल्फिन है हमारी, तो सी आपका सही आंसर है। इसके अलावा अनअकैडमी पे अगर आप टेस्ट सीरीज लगाना चाहते हैं प्रीलिम्स की, सी सेट की, तो टेस्ट सीरीज आप ले सकते हैं। और कोर्स भी दोस्तों आप ले सकते हैं अनअकैडमी पे यूपीएससी की तैयारी करने के लिए ज़ीरो परसेंट ई एम आई के ऊपर आपको रेफरल कोड लगाना पड़ेगा बी एच यू टेन या फिर भुवनेश टेन। ओके, आप, अ, इंडिया में फोर्टी प्लस एग्ज़ाम की तैयारी ऐप डाउनलोड करके मोबाइल नंबर डाल के यहाँ पे अपना गोल सेलेक्ट करना है आपको। फोर्टी प्लस एग्ज़ाम में से जो चाहे वो गोल सेलेक्ट करिए, प्लस पे जाइए, गेट सब्सक्रिप्शन पे बारह या चौबीस मंथ, और यहाँ पे बी एच यू टेन है जो कि आप लगा सकते हैं। ठीक है, साथ में smile for all society dot O R G की वेबसाइट पे जाके आप एक बच्चे की एजुकेशन स्पॉन्सर कर सकते हैं मात्र पाँच सौ रुपये पर मंथ में एक हैप्पीनेस सब्सक्रिप्शन। ठीक है गाइज, चलिए कोट ऑफ द डे के बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पे लिखा हुआ तो नहीं है लेकिन फिर भी हम लोग डिस्कस करेंगे। आ, देखिए यहाँ पे कोट ऑफ द डे मैं आपको मेरी लाइफ से ही कुछ चीज़ है जो कि ड्राइव करके आपको बताना चाहता हूँ, जो कि लाइफ के एक एक्सपीरियंस को लेकर ही है। जब हम लोग प्रिपरेशन कर रहे होते हैं, मैं आपको शायद इस बारे में पहले भी चर्चा कर चुका हूँ, है ना, कि जब हम लोग प्रिपरेशन कर रहे होते हैं तब एक फ़ेज़ आता है जब हमें लगता है कि अगर जितने हम लोग अलोन रहेंगे, जितने हम लोग कट होके रहेंगे दुनिया से, जितने हम लोग, है ना, मतलब अपने आप को अपने आप को जितना ज़्यादा प्रेस करके रखेंगे, प्रेशर में रखेंगे, आपकी परफॉर्मेंस जो है वो ऊपर होगी। ऐसा बहुत लोगों को लगता है, मेरे अलावा भी लगता होगा, बहुत लोगों को लगता होगा ऐसा, लेकिन यकीन मानिए कुछ साल बाद आपको पता लगेगा कि ये बात बिल्कुल गलत है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इसका अपोजिट जो लोग करते हैं, जो खुश रहते हैं, थोड़ा कंट्रीब्यूट करते रहते हैं, लोगों से मिलते रहते हैं, उनका परफॉर्मेंस लेवल ज़्यादा बेहतर होता है। समझ गए? बस उनको ये चीज़ समझ में ज़रूर आ जाती है कि आपको कहाँ पर टाइम अपना सही यूज़ करना है। तो अपने आप को अलोन रह के, दुनिया से कट करके, दुनिया से दूर रख के प्रिपरेशन करने की अगर आप सोचते हो तो प्लीज़ प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट है, ऐसा ना करें। आपको आप अपने आप को तड़पा के अगर आपको लगता है कि ये क्राइटेरिया है एग्ज़ाम में सेलेक्ट होने का, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ऐसा होता तो लोग जेल में बंद हो जाते हैं, ओके, उनको शायद पहले सरकारी नौकरी मिलती है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है ना। तो खुश रहिए, मस्त रहिए, सब कुछ अच्छा होगा। आपके पास में लाइफ में एक ही चीज़ आपको फिगर आउट करनी है, वो आपका करियर है, वो आप कर लोगे आज नहीं तो कहीं। चलिए द हिंदू की बात करें तो आप देख सकते हैं नाइनटीन्थ ऑफ march का कोई न्यूज़पेपर जो है वो नहीं आया है, जैसे कि मैंने कल आपको बताया था, ठीक है। तो फिर भी हम लोग कुछ चीज़ों के बारे में डिस्कशन ज़रूर करेंगे, जैसे कि फॉर एग्जांपल कर्नाटका की दिशांक ऐप को लेकर। कर्नाटका गवर्नमेंट ने क्या किया है, दिशांक नाम की एक ऐप लॉन्च करी है जो कि भूमि रिकॉर्ड तक आप इजीली अपना जो भी आपको रिकॉर्ड लैंड का चाहिए वो आप इस ऐप के माध्यम से ले सकते हो। कर्नाटका सरकार के द्वारा इसको बिल्ड किया गया है, ठीक है। एक कर्नाटका रेवेन्यू डिपार्टमेंट का एक, एक, एक वो है सर्वे, एक डिपार्टमेंट है survey settlement and land record. ये क्या करता है, ये आपको सारे के सारे ये सर्वे सेटलमेंट और लैंड रिकॉर्ड जो कर्नाटका रेवेन्यू डिपार्टमेंट के अंडर में आता है, ये क्या करता है, आपको इजी अवेलेबिलिटी करवाएगा जितने भी लैंड के रिकॉर्ड है स्टेट के अंदर एक ऐप के थ्रू जिसका नाम है दिशांक। ये जीआईएस और कर्नाटका के एप्लीकेशन सेंटर के द्वारा मिलके बनाई गई है, समझ गए। इससे क्या होगा कि पूरा डाटा डिजिटाइज हो जाएगा आपका लैंड का रिकॉर्ड का। और ये किसके अंडर में किया गया है, ये भूमि प्रोजेक्ट के अंडर में किया गया है। अब आप बोलोगे सर ये भूमि प्रोजेक्ट क्या है, तो देखो क्या है कि हम केंद्रीय सरकार चाहती है कि पूरे देश में इस तरीके से पूरा लैंड का डाटा जो है ना वो डिजिटाइज हो जाए, हर आदमी के पास में कितनी लैंड है, किसकी है, कहाँ है, वो पूरी जानकारी रहे, ताकि उससे क्या कोई लड़ाई ना हो, कॉन्फ्लिक्ट ना हो, एक दूसरे की लैंड के अंदर अधिग्रहण ना हो। लोग जो है क्या करते हैं, ज़मीन उसकी यहाँ तक है, यहाँ पे बीच में रोड जा रही है, एक रोड को भी दबा लेते हैं, अपने एरिया में ले लेते हैं। <laughs> देखा होगा कई बार आपने ऐसा करते हुए, ठीक है। होपफुली आवाज़ वाज परफेक्टली आ रही है ना सबको, कोई दिक्कत तो नहीं है? Just give me a second. ठीक है, आवाज़ वाज परफेक्टली आ रही है ना? चलो ठीक है। तो भूमि प्रोजेक्ट के अंदर यही है कि केंद्रीय सरकार जो है वो क्या चाहती है कि नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर के साथ में इसको इम्प्लीमेंट किया गया है कि पूरा लैंड रिकॉर्ड जो है वो डिजिटाइज हो जाए। उसी तरीके से कर्नाटका के अंदर जो ये काम हुआ है वो किस ऐप, दिशांक ऐप के माध्यम से हुआ है। इसके अंदर लैंड ओनर का पूरा नेम, लैंड कितनी है, कौन सी टाइप की ओनरशिप है, लैंड कौन सी है, लिटिगेशन, कैटेगरी, सारे के सारी जानकारी उस ज़मीन के जो है इसके अंदर डाल रखी है। ठीक है गाइज, चलिए आगे बात करते हैं डे लाइट सेविंग टाइम को लेकर, डीएसटी। ये डीएसटी क्या होता है?
देखो आपको मालूम है ना कि जब ऑस्ट्रेलिया में या फिर यूके में जब समर्स होते हैं ना, यानी कि कुल मिला के हमारी अर्थ के ऊपर वाला जो पोर्शन है, नीचे वाला जो पोर्शन है, जब यहाँ पे समर होते हैं तो यहाँ पे सुबह पाँच बजे तो उजाला हो जाता है और रात के दस बजे तक उजाला रहता है। तो आप समझ सकते हो ना कि कितने घंटे हो गए यार, मतलब सत्रह सत्रह घंटे तक जो है उजाला है जो कि रहता है। नॉर्मली कितना टाइम का होता है उजाला, कितना, बारह घंटे का। नॉर्मली हमारे यहाँ पे तो इतने टाइम का होता है ना, बारह घंटे का ही होता है, बारह घंटे का दिन, बारह घंटे की रात होती है। तो यहाँ पे ऐसा नहीं होता है, समर्स के टाइम पे बहुत लंबा दिन होता है। तो ये क्या चाहते हैं कि ऑफिसेज जो है ना इनके, वो ऐसे टाइम पे रहे ताकि बिजली की ज़रूरत कम पड़े। तो ये अपना जो घड़ी का टाइम है ना, ये स्प्रिंग जब इनके आता है, गर्मियों का टाइम जब आता है, तो ये चाहते हैं कि एक घंटा इस घड़ी को हम लोग पूरे देश में आगे बढ़ा दें, वन आवर आगे बढ़ा दें, और जब ऑटम आएगा तो इसको वापस पीछे कर दे वन आवर। इससे क्या होगा कि इनका जो वर्किंग का जो टाइम स्केल है वो पूरा एक दिन के टाइम पे हो जाएगा। ऐसा नहीं होगा कि भाई सुबह पाँच बजे से लग रहे हैं, रात के दस बजे तक कर रहे हैं। तो जितना मैक्सिमम दिन के अंदर अगर आप काम करोगे, क्योंकि दिन तो यहाँ पे होता ही है, तो आपकी क्या होगी, एनर्जी सेविंग होगी। समझ गए? तो डीएसटी क्या है, इसको समर टाइम कहते हैं। सम कंट्रीज़ के अंदर ये मैकेनिज्म है एनर्जी को बचाने का, जिसमें सेटलिंग करी जाती है क्लॉक की। क्या किया जाता है, एडवांस कर दिया जाता है क्लॉक को एक घंटा स्प्रिंग में, और वापस से एक घंटा कम कर दिया जाता है ऑटम के अंदर अपने स्टैंडर्ड टाइम तक वापस से लौटने के लिए। तो साल में दो बार जो है वो क्लॉक को आगे पीछे करना पड़ता है, है ना। सर्दियों गर्मियों में क्या होता है, सन जल्दी निकल जाता है, रात को बहुत लेट पे डूबता है, तो आवर्स बहुत ज़्यादा होते हैं। तो अगर आवर्स ज़्यादा रहेंगे तो ये यूजेबल आवर्स जो डे लाइट के होते हैं उनको काम में लिया जा सकता है। तो एक घंटा आगे बढ़ाते हैं ताकि ऑफिस आवर्स आपका पूरा का पूरा धूप के अंदर जो है वो निकल जाए। तो आपको ग-, जो एनर्जी है, जो आपकी बिजली है, जो आपके एसी है, इनकी ज़रूरत कम पड़े और आप अपना, अ, जो ये लाइट है, पंखे, जो भी चीज़ें हैं मतलब कम हो जाए, इसलिए ऐसा किया गया है। तो अगर 2022 में देखोगे तो ये काम अभी 13 मार्च से स्टार्ट किया गया है और ये 6 नवंबर तक चलेगा। इस पूरे ड्यूरेशन में जो है ना, गर्मियों के टाइम पे इनके, आ, समर टाइम जो है वो काफ़ी ज़्यादा होगा, रात को काफ़ी लेट अंधेरा होगा। तो एक घंटा घड़ी को सभी लोग आपस में खुद ही बढ़ा देते हैं अपने अपने घड़ी को, है ना। कंट्री में अनाउंसमेंट हो जाता है कि भाई एक घंटा आगे बढ़ा दो, तो सब लोग अपनी अपनी एक एक घंटा जो है वो आगे बढ़ा देते हैं। दुनिया में 70 कंट्री जो है इसको फॉलो करते हैं, ओके। और यूएस के अंदर भी दो स्टेट के अलावा सारे के सारे इसको फॉलो करते हैं। यूरोपियन कंट्रीज हो गई, सब लोग इसको फॉलो करते हैं, समझ गए। और अभी रिसेंटली यूएस ने क्या किया है, एक लॉ भी पास किया है, ओके, सनशाइन प्रोटेक्शन एक्ट। तो अब ये लोग क्या कर रहे हैं, इसको परमानेंट कर रहे हैं। तो ये इनको जो है परमानेंट करने से क्या होगा, क्लॉक आगे पीछे करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इसको जॉय बाइडन के द्वारा अनाउंसमेंट कर दिया गया है और अगला जो नवंबर होगा 2023 का, तब से लागू हो जाएगा, समझ गए। तो इनको घड़ी आगे पीछे नहीं करनी पड़ेगी, वो हमेशा से ही इस तरीके से चलेंगे ये लोग, ठीक है। आगे बात करते हैं हॉर्टिकल्चर को लेकर। एक और न्यूज़ आई थी दोस्तों, इंडिया के जो ग्रीन हाउस हॉर्टिकल्चर मार्केट है उसकी मार्केट वैल्यू बहुत ज़्यादा हो गई है, 190 मिलियन डॉलर है 2021 के अंदर, और ये 270 मिलियन डॉलर पहुंच जाएगा 2030 तक ये वाला मार्केट। और 4 से 5% की ग्रोथ है जो कि हो रही है, और 27 मिलियन टन प्रोडक्शन है जो कि हम लोग हॉर्टिकल्चर का करते हैं। हॉर्टिकल्चर होता क्या है, जब आप प्रोटेक्टेड क्रॉपिंग करते हो, आपने जैसे कि ग्रीन हाउस बनाया, ग्रीन हाउस देखा है क्या गाँव के अंदर, आजकल गाँव में बहुत चलता है, इस तरीके से एक टेंट लगा देते हैं, ये देखो इस तरीके से, है ना, और इसके अंदर ड्रिप यहाँ पे पाइप लगे हुए होते हैं जिससे पानी जाता रहता है इसके अंदर। तो यहाँ पे ककड़ी वकड़ी, आपके टमाटर वमाटर, बहुत चीज़ें आप उगा सकते हो उसके अंदर, ग्रीन हाउस बोलते हैं इसको अपन बेसिकली, ओके। और यहाँ पे क्या होता है कि पूरा टेम्परेचर को कंट्रोल्ड करते हैं, तो चाहे गर्मी हो सर्दी हो, इनको जो टेम्परेचर चाहिए होता है वो मिलता है यहाँ पे। तो इसको प्रोटेक्टेड क्रॉपिंग कहते हैं, हॉट ग्रीन हाउस हॉर्टिकल्चर कहते हैं। तो आजकल ये काफ़ी बढ़ गया है। इसको आपको ज़मीन अगर आपके पास में है ना, तो आप किसी कंपनी वाले के साथ में टाइप करके आपको रेंट भी दे देगा, आपके वहाँ पे ग्रीन हाउस लगा देगा, आप लोन भी ले सकते हो ग्रीन हाउस के ऊपर, ओके। इसके अंदर पानी की रिक्वायरमेंट जो पूरी होती है उसके लिए क्या करते हैं, इसके पास में एक एक खड्डा खोद देते हैं, तो बारिश का पानी इसमें इकट्ठा हो जाता है और ये पानी जाता है यहाँ पे यूज़ होता है, और यहाँ पे ग्रीन हाउस के आसपास पे भी जो बारिश होती है वो पूरा पानी इस खड्डे में चले जाता है। तो इस तरीके से पानी की रिक्वायरमेंट भी पूरी करी जाती है, समझ गए। तो ये मॉडिफाइड क्रॉपिंग पैटर्न है आज के टाइम पे। और हॉर्टी का मतलब ये होता है, हॉर्टस का मतलब गार्डन, कल्टीवेशन का मतलब उगाना, तो ये गार्डन कल्टीवेशन कह सकते हो आप। ये साइंस है, आर्ट है, जिससे आप इम्प्रूव कर सकते हो वेजिटेबल्स को, फ्लावर को, प्लांट्स को, फूड को, समझ गए। L H Bailey was a person जिनको अमेरिकन हॉर्टिकल्चर का फादर माना जाता है। और हमारे यहाँ पे मारीगोडा जी है, एम एच मारीगोडा जी, जिनको फादर ऑफ इंडियन हॉर्टिकल्चर है जो कि माना जाता है। समझ गए मेरी बात? तो ये बात आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है, ठीक है। चलिए, और सिग्निफिकेंस की बात करें तो हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है गाइज, क्योंकि fresh fruit, vegetable, medical plants, ये सब का प्रोडक्शन करना हमारे इकोनॉमी के लिए, एम्प्लॉयमेंट के लिए, अर्निंग के लिए, है ना, नौकरी के लिए, ये सब चीज़ों के लिए बहुत ही ज़रूरी है। चलिए, हम लोग सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है फ्रूट और वेजिटेबल के वर्ल्ड में, चाइना के बाद में।
हमारे यहाँ पे अगर आप देखोगे तो 28% जीडीपी का कंट्रीब्यूशन जो है वो कल्टीवेशन इसी से हो रहा है। 37% टोटल एक्सपोर्ट करते हैं हम लोग इंडिया से, और अभी 320 मिलियन टन हमने प्रोडक्शन किया था 2019-20 के अंदर हमारे 25 मिलियन हेक्टेयर एरिया से। तो हम लोग टोटल का 37% एक्सपोर्ट कर रहे हैं, तो ये काफ़ी बड़ी बात है। चैलेंजेस क्या है हमारे यहाँ पे कि हम लोग एक तो हार्वेस्टिंग के बाद में लॉसेज लग जाते हैं, गैप बहुत ज़्यादा आ जाता है, कोल्ड स्टोरेज की फैसिलिटी नहीं है, नेटवर्क नहीं है अच्छे, ये कुछ प्रॉब्लम है जिसकी वजह से हम लोग अच्छे तरीके से काम नहीं कर पा रहे। अदरवाइज़ ये तरीका बहुत ही ज़बरदस्त है आज के टाइम पे। हम इसको लेकर पहले भी कई सारे स्कीम लॉन्च कर चुके हैं, जैसे कि national horticulture mission, north east and Himalayan state के लिए बोर्ड बना चुके हैं, कोकोनट डेवलपमेंट बोर्ड इंस्टीट्यूट बना चुके हैं नागालैंड में। तो ये सब भी हम लोग ऑलरेडी कर चुके हैं, ठीक है। चलिए, आवाज़ आवाज़ आ रही है परफेक्टली? ऑल राइट, एक बार वीडियो को शेयर भी कर देना क्योंकि काफ़ी बच्चों को पता ही नहीं है, सबको ये पता है कि छुट्टी होगी आज की। तो नेशनल हॉर्टिकल्चर बोर्ड की बात करें तो उसको 1984 के अंदर सेटअप किया गया था, है ना। एम एस स्वामीनाथन की रिकमेंडेशन के बाद में गुरुग्राम के अंदर इसको सेटअप है जो कि किया गया। ओके, तो ये दो तीन न्यूज़ है गाइस जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट थी, जो कि मैंने आपको करवा दी हमारे, ठीक है। करंट अफेयर शॉर्ट्स की बात करें तो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल ने अर्जेंट मीटिंग करने के लिए बोला है यूक्रेन सिचुएशन के ऊपर भी, छः कंट्रीज़ को ओपन डिस्कशन करने के लिए यहाँ पे बोला है और ह्यूमैनिटेरियन सोल्यूशन अवेलेबल करवाने के लिए बोला है। 7.4% का मैग्नीट्यूड का अर्थक्वेक है जो कि अभी रिसेंटली जापान के अंदर देखने को मिला, जिससे चार लोगों की मृत्यु हो गई। ओके, फुकुशिमा नॉर्दर्न जापान वाले एरिया है, वहाँ पर देखने को मिला, चार लोगों की यहाँ पे डेथ भी हो गई है। तो काफ़ी तेज़ 7.4 मैग्नीट्यूड काफ़ी ज़्यादा होता है और हर एक मैग्नीट्यूड बढ़ता है तो 10 गुना ज़्यादा एनर्जी बढ़ती है, जैसे कि 6.4 और 7.4 में 10 गुना का फ़र्क होता है, है ना। चलिए, दो तरीके की स्केल होती है, एक तो रिएक्टर स्केल होती है जिसके ऊपर हम लोगों ने ये देखा है ना इंटेंसिटी, जिसको अपन लोग बोलते हैं इसकी इंटेंसिटी, और एक होती है जिसमें लॉस देखते हैं जनता का या पैसों का कितना लॉस हुआ, उसको हम लोग मार्शली स्केल कहते हैं। दो प्रकार की स्केल है जो कि कंसिडर करी जाती है। इसके अलावा 16 ऐसे चाइनीज़ नेशनल हैं जिनको हमारे देश में सिटीजनशिप मिली है 2007 के बाद में। सुन के बड़ा अजीब लगता है ना कि चाइनीज़ लोगों को हमारे देश में सिटीजनशिप मिली है। तो यहाँ पे दोस्तों टोटल मिला के 16 ऐसे लोग हैं। तो ये हमारे होम मिनिस्टर के द्वारा, मिनिस्ट्री के द्वारा जानकारी पार्लियामेंट में दी गई है। मेटा वर्ल्ड पैड क्या है? ये एक न्यू लॉन्च पैड है जो कि मदद करेगा डेवलपमेंट और ग्रोथ में मेटावर्स इकोसिस्टम को आगे बढ़ाने को लेकर। आपको मालूम ही है दोस्तों, फेसबुक ने शुरुआत करी दी है वर्चुअल रियलिटी वर्ल्ड की, है ना। हो सकता है आने वाले दिनों में आप और मैं अभी तो इस तरीके से पढ़ रहे हैं, बाद में बिल्कुल ही कोई नया एक्सपीरियंस मिले, है ना, अपनी क्लासेस के अंदर भी।
तो क्या हो रहा है कि मेटावर्स को, मेटा वर्ल्ड को आगे बढ़ाने के लिए मेटा वर्ल्ड पैड एक लॉन्च पैड है जो कि बाकी इकोसिस्टम क्रिएट करने के लिए मदद करेगा, एक कम्युनिटी बिल्डअप करने में मदद करेगा। ठीक है, चलिए आज के दिन के इतिहास की बात करें तो कुछ खास नहीं था। एक कॉस्मोनॉट एस्ट्रोनॉट है एलेक्सी, फर्स्ट पर्सन थे जिन्होंने स्पेस वॉक करी जब उन्होंने उनका स्पेस कैप्सूल जो है वो छोड़ा 1965 में। वोकैबुलरीज के अंदर एंटाइटलमेंट है का मतलब होता है अधिकार, है ना। टाइटल मिल गया तो यानी कि अधिकार मिल गया, एंटाइटलमेंट मिल, एंटाइटलमेंट मिल गया। एलिजेंटली का मतलब होता है आरोप करना, किसी के ऊपर आरोप लगाना, है ना, कोई प्रूफ के बिना। एग्जैजरेट का मतलब बड़ा चढ़ा के बोलना, डाउनपोर का मतलब बहुत तेज़ बारिश होना, और पोजेशन का मतलब कब्जा कर लेना। फन फैक्ट की बात करें तो दोस्तों देखो, पता है आपको आज के टाइम पे आप और हम सब लोग ऐसा होता है ना कि पजामा पहनते हैं, है ना, सोने से पहले बहुत ही कॉमन बात है शॉर्ट्स पहनना, पजामा पहनना। लेकिन पहले ऐसे नहीं हुआ करता था। ये बाहर के कंट्रीज़ के अंदर, इंग्लैंड के अंदर लोग नाइट गाउन पहना करते थे। हमारे यहाँ पे तो गाउन सिर्फ हम लोग मूवीज़ में देखते हैं लोगों को पहनते हुए, लेकिन पहले के लोग इंग्लैंड में तो जेन्युइनली गाउन पहन के सोया करते थे। लेकिन जब वर्ल्ड वॉर हो गई ना, तब गाउन के अंदर घर छोड़ के भागना, रोड पे निकलना बहुत ही अजीब कंडीशन थी। तो लोगों ने पजामा पहनना चालू किया, उसके बाद पजामा बहुत कॉमन हो गया। <laughs> तो पजामे का जो इन्वेंशन है वो इस तरीके से आगे बढ़ा, समझ गए, क्योंकि बात बात पे वर्ल्ड वॉर वन के टाइम पे क्या लोगों को घर से बाहर निकल के आना पड़ता था। अब नाइट गाउन के अंदर बाहर आना थोड़ा सा अजीब है <laughs> तो इसलिए लोगों ने पजामा पहनना चालू किया। ठीक है, इस, इसके अलावा अगर आप जॉब करते हैं, वॉलंटियर के तौर पे काम करना चाहते हैं, तो smile for all society dot O R G की वेबसाइट पे जाके आप एक वॉलंटियर का फॉर्म फिल करके सोसाइटी में कंट्रीब्यूशन कर सकते हैं एजुकेशन में, और एक बच्चे को पाँच सौ रुपये पर मंथ में पढ़ा सकते हैं। उसकी हंड्रेड परसेंट ट्रांसपेरेंसी अकाउंटेबिलिटी आपको अवेलेबल करवाई जाएगी। आप अनअकैडमी पे दोस्तों इंडिया के टॉप एजुकेटर से पढ़ सकते हैं। Zero percent E M I cost के ऊपर आपको रेफरल कोड बी एच यू टेन लगाना है, ऐप डाउनलोड करनी है, मोबाइल नंबर डालना है, यहाँ पे गोल सेलेक्ट करना है, फोर्टी प्लस एग्जाम में से प्लस पे जाइए, गेट सब्सक्रिप्शन पे बारह या चौबीस मंथ, और यहाँ पे बी एच यू टेन लगाइए। ठीक है, आज का पहला सवाल है, कितनी तारीख को साइक्लोन आएगा आसानी, कितनी तारीख को प्रेडिक्ट है जो कि किया गया है। ना, नाजनीन जगारी रेडक्लिफ को 2016 में किस देश की सरकार ने हिरासत में लिया है? थोड़े से अलग क्वेश्चन है, लेकिन मैं आपके आंसर बता दूंगा कल। 7.4 मैग्नीट्यूड का अर्थक्वेक रिसेंटली कौन से कंट्री में आया? क्रेडिट गारंटी स्कीम कौन से साल तक एक्सटेंड कर दी गई है?
और इंडियन बुलियन और ज्वेलर एसोसिएशन ने एक पार्टनरशिप करी है कौन से स्टॉक एक्सचेंज के साथ में, ताकि खुद का स्टॉक एक्सचेंज लॉन्च कर सके। तो ये हो गया आज का आपका सेशन गाइस, कुछ ज़्यादा बड़ा नहीं था होपफुली, लेकिन न्यूज़पेपर भी नहीं था हमारे पास में, तो हमने जितना हो सके कवर किया। कल हम लोग हमारे न्यूज़पेपर, कल तो छुट्टी है, संडे है, ओके। तो ट्वेंटी थर्ड को अपनी क्लास नहीं हो पाएगी आई गेस, ट्वेंटी सेकेंड को नहीं हो पाएगी, ट्वेंटी सेकेंड और ट्वेंटी थर्ड है ना, दो दिन का अपना ऑफ रहेगा twenty second twenty third March को। तो इसका करंट अफेयर मैं आपको ट्वेंटी फोर्थ और ट्वेंटी फाइव को करवा दूंगा, डोंट वरी, ठीक है। तो अभी पहले से बता रहा हूँ, अभी तो खैर टाइम है, अभी तो आज तो खैर उन्नीस तारीख ही हुई है, ठीक है, बाईस तेईस को हम लोग नहीं कर पाएंगे क्लास, ठीक है। चलिए, thank you everyone, good bye.